दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को एक धमकी भरा मैसेज आया है और ये मैसेज मेट्रो में लिखा गया है। इस मामले में पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। पुलिस ने धमकी भरा संदेश लिखने वाले को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक आरोपी का नाम अंकित गोयल है। चश्मा लगाया हुआ ये व्यक्ति जो आप देख रहे हैं, यही अंकित गोयल है। अंकित गोयल उत्तर प्रदेश के बरेली का रहने वाला है। वो काफी पढ़ा लिखा आदमी है, एक नामी बैंक में काम करता है। पुलिस सूत्रों के मुताबिक आरोपी की मानसिक हालत ठीक नहीं है, लेकिन इसकी पुष्टि मेडिकल जांच के बाद ही हो पाएगी। आरोपी की तस्वीरें सामने आ चुकी है। जिस वक्त वो ये मैसेज लिख रहा था उस वक्त ही भी तस्वीर सामने आ चुकी है। आरोपी दिल्ली मेट्रो स्टेशन पर Arvind Kejriwal के खिलाफ एक मैसेज लिखता हुआ नजर आ रहा है। 19 मई को दिल्ली के दो मेट्रो स्टेशन यानी कि राजीव चौक और पटेल नगर स्टेशन पर इंग्लिश में धमकी भरे मैसेज लिखे गए थे। इसमें Arvind Kejriwal को दिल्ली छोड़ने के लिए कहा गया था। ये देखिए, जो मैसेज था वो आपके सामने है, बाकायदा एक लंबा नोट था। इसके बाद आम आदमी पार्टी ने आरोप लगाया कि बीजेपी और पीएमओ Arvind Kejriwal की हत्या की साजिश रच रहे हैं, लेकिन पुलिस की जांच हुई तो जो सच है वो आपके सामने आ चुका है। पढ़ा लिखा व्यक्ति है और मानसिक बीमारी से पीड़ित है। अब इसकी मेडिकल जांच के बाद और पुष्टि हो पाएगी, लेकिन इस मैसेज को लिखने के पीछे कोई बीजेपी की साजिश नहीं है। ऐसा नहीं है कि कोई बीजेपी जो है वो दिल्ली के मुख्यमंत्री की हत्या कराने की साजिश रच रहा है। ये एक ऐसा ही बरेली का रहने वाला इंसान, पढ़ा लिखा व्यक्ति जिसने ये मैसेज लिखा है। Arvind Kejriwal के खिलाफ दिल्ली मेट्रो स्टेशन पर धमकी भरा मैसेज लिखने वाले के बारे में कई और अहम जानकारियां आई है। पुलिस की जांच में सामने आया है कि आरोपी अंकित गोयल बहुत ही पढ़ा लिखा है। वो एक नामी बैंक में जॉब भी कर रहा है, लेकिन उसका किसी पार्टी से कोई कनेक्शन हो ऐसे भी कोई जानकारी नहीं है। अंकित मकान रजिस्ट्री के लिए बरेली से दिल्ली के लिए आया था और यहाँ पर एक महंगे होटल में भी रुका था और इसी दौरान उसने धमकी भरा मैसेज लिख दिया। इसे अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर भी कर दिया। 19 मई को दिल्ली के दो मेट्रो स्टेशन पर मैसेज लिखे गए और दोनों ही मैसेज अंग्रेजी में लिखे गए थे। इस संदेश में लिखा गया था कि केजरीवाल दिल्ली छोड़ दो। पुलिस ने मेट्रो स्टेशन पर लगे सीसीटीवी की मदद से आरोपी की पहचान कर ली है। हमारे सहयोगी भास्कर मिश्रा जुड़ गए हैं इस खबर पर। भास्कर, आज जो Arvind Kejriwal को डर सता रहा था कि बीजेपी उनकी हत्या की साजिश रच रही है, ये एक इंडिविजुअल का काम था और उसने ये मैसेज लिखा था, और क्या जानकारियां मिली है?
और देखिए मीनाक्षी, ये चुनाव का वक्त है और आम आदमी पार्टी हर किसी मुद्दे को अपने फायदे के लिए चुनावी रंग देगी और कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ये करती है। और इसी का एक उदाहरण है कि सीधे सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगाया गया कि जान से मारने की साजिश रची जा रही है। पहले उनको झूठे मुकदमे में जेल भेज दिया, जेल में रहने के बाद जहां कोर्ट से उनको जमानत मिल गई तो उसके बाद अब दूसरे साजिश रचे जा रहे हैं। स्वाति मालीवाल का भी नाम लिया गया और उसके बाद मेट्रो स्टेशन पे धमकी भरे मैसेज लिखे जा रहे हैं। ये सारा मामला सिर्फ ये है कि चुनाव नज़दीक है, 25 तारीख को चुनाव है दिल्ली में और इससे पहले जो भी मामला आम आदमी पार्टी के सामने आएगा निश्चित रूप से वो अपने राजनीतिक हित में इस्तेमाल करने की कोशिश करेगी और कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ये करती है। अब ओनस दूसरे के ऊपर में यानी भारतीय जनता पार्टी के ऊपर में, एजेंसीज के ऊपर में आ जाती है कि आप इसको पुष्ट करें। ये बात सच है कि कोई एक शख्स आके मेट्रो स्टेशन पे कुछ ऐसे मैसेज लिखता है जो आपत्तिजनक है, जो सुरक्षा को लेके एक चुनौती हो सकता है, तो उस पर आम आदमी पार्टी राजनीति कर रही है और ये पुलिस को साबित करना पड़ेगा कि ऐसा कोई मामला नहीं है। और पुलिस ने जो इनिशियली जानकारी दी है उसमें ये निकल के आया कि ये व्यक्ति ऐसा कोई इंटेंशन नहीं है, कोई पॉलिटिकल पार्टी से इसका कोई डायरेक्ट संबंध नहीं है या कि किसी पॉलिटिकल पार्टी के इशारे पे ये सब नहीं किया गया है।
जी
ये फिलहाल क्लियर हो गया है। अब मेडिकल जांच से ये पता चल पाएगा कि इसकी मानसिक स्थिति कैसी है और किस हालात में इसने वो मैसेज लिखे थे। लेकिन इतना इनिशियली कहा जा सकता है कि जिस हिसाब से आरोप लगाए गए थे उसका खंडन एक तरह से पुलिस ने कर दिया है।
जी। जी।